इस वीडियो में हम समझेंगे कि फल और बीज कैसे बनते हैं। तो इसकी शुरुआत हम करेंगे फूल के चित्र से, क्योंकि फूल में पौधे के नर तथा मादा जनन अंग होते हैं। फूल की नर जनन संरचना परागकोश यानी एंथर्स में परागकणों का निर्माण होता है, जिनमें एक बड़ी कायिक कोशिका यानी वेजिटेटिव सेल होती है तथा एक छोटी जनन कोशिका यानी जनरेटिव सेल होती है। जब यह परागकोश प्रस्फुटित होता है तो परागकण मुक्त हो जाते हैं और इनमें से कुछ परागकण फूल के वर्तिकाग्र यानी स्टिग्मा पर आकर के गिरते हैं, जो कि फूल की मादा जनन संरचना है। लेकिन मादा युग्मक फूल के अंडाशय में स्थित इन पालियों जैसी संरचनाओं में स्थित होता है, जिन्हें हम बीजांड कहते हैं। तो नर युग्मक को किसी तरह से इस बीजांड तक पहुंचना होता है, जिससे यह मादा युग्मक से संलयित हो सके। और यहाँ काम आती है हमारी कायिक कोशिका या वेजिटेटिव सेल। यह कोशिका इस लंबी पराग नली का निर्माण करती है और जब यह पराग नली बन रही होती है तो यह जनन कोशिका विभाजित होकर के दो नर युग्मक बनाती है। तो यह नर युग्मक इस पराग नली के रास्ते बीजांड तक पहुंचते हैं और उसके बाद क्या होता है यह जानने के लिए सबसे पहले यह देखते हैं कि यह हमारा बीजांड दिखता कैसा है। तो एक सामान्य बीजांड ऐसा दिखता है। यहाँ हमने बीजांड के सभी भागों को नामांकित नहीं किया है, बल्कि सिर्फ उन्हीं भागों के नाम लिखे हैं जो यहाँ महत्वपूर्ण हैं। तो सबसे पहले ये है बीजांड द्वार या माइक्रोपाइल, जो पराग नली के लिए एक प्रवेश द्वार की तरह कार्य करता है। भ्रूण कोश या एम्ब्रियो सैक वह संरचना है जहां वास्तव में मादा युग्मक स्थित होता है। इसके ठीक बाहर होता है बीजांड काय यानी कि न्यूसेलस, जो भ्रूण कोश को पोषण प्रदान करता है। बीजांड काय के बाहर होते हैं दो संरक्षक आवरण, बाह्य आवरण और अंतः आवरण यानी आउटर एंड इनर इंटेग्यूमेंट्स। हमारा भ्रूण कोश अंदर से कुछ ऐसा दिखता है। भ्रूण कोश में बीजांड द्वार वाले सिरे पर दो सहायक कोशिकाएं या सिनर्जिड्स होते हैं और इन सहायक कोशिकाओं के भीतर तंतुरूप समुच्चय या फिलीफॉर्म एपरेटस होते हैं। इन तंतुरूप समुच्चयों में ये उंगली जैसे उभार होते हैं। तो सहायक कोशिकाओं और तंतुरूप समुच्चयों का कार्य है पराग नलिका को भ्रूण कोश के भीतर पहुंचने के लिए निर्देशित करना। इन सहायक कोशिकाओं के नीचे यह मादा युग्मक स्थित होता है, जिसे हम अंड या एक्सेल कहते हैं, और यह अगुणित होता है। इस अंड के नीचे दो ध्रुवीय केंद्रक होते हैं और यह भी अगुणित होते हैं और इन्हें N प्लस एन लिखा जाता है। यह दो अलग-अलग केंद्रक होते हैं तथा यह द्विगुणित नहीं होते हैं।
सहायक कोशिकाओं के दूसरी ओर स्थित सिरे पर तीन प्रतिव्यासांत या एंटीपोडल सेल्स होती हैं। अब जब हमारी पराग नलिका भ्रूणकोश तक पहुँच गई है तो हमारे नर युग्मक भी भ्रूणकोश तक पहुँच जाते हैं। तो एक नर युग्मक मादा युग्मक से संलयित होता है और एक द्विगुणित युग्मनज या जाइगोट बनाता है और इस प्रक्रिया को कहते हैं युग्मक संलयन या सिंगमी। अब दूसरे नर युग्मक का क्या होता है? वह यहाँ नीचे आकर इन दो ध्रुवीय केंद्रकों से संलयित होकर के प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक या प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनाता है और यह प्राथमिक भ्रूणकोश केंद्रक त्रिगुणित होता है क्योंकि यह तीन अगुणित केंद्रकों से मिलकर बनता है। इस प्राथमिक भ्रूणपोष केंद्रक के निर्माण की प्रक्रिया को त्रिसंलयन या ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। तो भ्रूणकोश के भीतर दो घटनाएँ होती हैं, एक युग्मक संलयन और एक त्रिसंलयन या ट्रिपल फ्यूजन। तो चूँकि यहाँ दो निषेचन हो रहे हैं या दो संलयन हो रहे हैं, इसलिए इस पूरी प्रक्रिया को दोहरा निषेचन कहते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इस दोहरे निषेचन के बाद क्या होता है, इसके बाद हमारा भ्रूणकोश कैसा दिखता है। तो निषेचन के बाद भ्रूणकोश कुछ ऐसा दिखता है। ध्यान दें कि हमने यहाँ तंतुरूप समुच्चय या प्रतिव्यासान नहीं बनाए हैं और ऐसा इसलिए है क्योंकि युग्मनज के निर्माण के बाद उनका कार्य समाप्त हो जाता है और वह नष्ट हो जाते हैं। तो युग्मनज और प्राथमिक भ्रूणकोश केंद्रक या पेन के निर्माण के बाद सबसे पहले यह पेन विकसित होने लगता है क्योंकि इसका मुख्य कार्य है इस विकसित होते हुए युग्मनज को पोषण प्रदान करना। तो इससे पहले कि यह युग्मनज एक भ्रूण में परिवर्तित हो, जो आगे चल के एक पादप बनाएगा, इसे बहुत सी ऊर्जा की व पोषण की आवश्यकता होती है। यह पोषण प्रदान करने के लिए प्राथमिक भ्रूणकोश केंद्रक तेजी से विभाजित होने लगता है। ध्यान दीजिए कि हमने यहाँ केंद्र की विभाजन को दर्शाया है, कोशिका विभाजन को नहीं। तो जब काफ़ी सारे केंद्रक बन जाते हैं तो यह किनारे की ओर स्थित केंद्रक कोशिका भित्ति का निर्माण करते हैं। तो भ्रूणपोष के इस बाहरी भाग को कहते हैं कोशिकीय भ्रूणपोष या सेल्यूलर एंडोस्पर्म, तथा यह भीतर के केंद्रक जो कोशिका भित्ति से नहीं घिरे हैं यह कहलाते हैं केंद्रकी भ्रूणपोष या न्यूक्लियर एंडोस्पर्म। तो मूंगफली या मटर जैसे पादपों में यह भ्रूणपोष विकासशील भ्रूण के द्वारा पूरी तरह उपभोग कर लिया जाता है, लेकिन कुछ पादपों जैसे नारियल में यह भ्रूणपोष भ्रूण के विकास के बाद भी बचा रहता है। तो जो नारियल में आप सफ़ेद भाग देखते हैं वह और कुछ नहीं बल्कि कोशिकीय भ्रूणपोष है, और जो नारियल पानी हम पीते हैं वह केंद्रकी भ्रूणपोष है। यह भ्रूणपोष गेहूँ तथा मक्का जैसे पादपों में भी बचा रहता है। तो जब यह भ्रूणपोष बन जाता है उसके बाद भ्रूण का विकास आरंभ होता है और इस प्रक्रिया को कहते हैं भ्रूणोद्भव या एम्ब्रियोजेनेसिस। चलिए एक द्विबीजपत्री या डाइकॉट पादप में भ्रूणोद्भव की प्रक्रिया पर नजर डालते हैं। द्विबीजपत्री पादप वह पादप हैं जिनमें दो बीजपत्र या कॉटिलेडॉन्स होते हैं। तो आरंभ में यह युग्मनज विभाजित होने लगता है और विभाजित होकर यह गोलाकार भ्रूण बनाता है। यह गोलाकार या ग्लोबुलर भ्रूण आगे चलकर हृदयाकार भ्रूण बनाता है और हृदयाकार भ्रूण के यह दो लोब्स या पालियां आगे चल के परिपक्व भ्रूण में दो बीज पत्रों को जन्म देती हैं। भ्रूण के जिस भाग से मूल या जड़ का विकास होता है उसे कहते हैं मूलांकुर या रेडिकल, और भ्रूण के जिस भाग से तने का विकास होता है उसे कहते हैं प्रांकुर या प्लूम्यूल, और यह दोनों मिलकर बनाते हैं भ्रूणीय अक्ष या एम्ब्रियोनल एक्सिस। एक सामान्य द्विबीजपत्री भ्रूण भ्रूणीय अक्ष तथा बीज पत्रों से मिलकर बना होता है। चलिए अब हम वापस अपने मूल प्रश्न पर चलते हैं कि बीज कैसे बनता है। तो जब हम आम या अंगूर जैसे फलों में बीजों को देखते हैं तो क्या हमें भ्रूण ऐसा दिखाई देता है? क्या हमें यह मूलांकुर या प्रांकुर दिखाई देते हैं? नहीं ना, हमें एक कठोर बीज दिखाई देता है। हम कह सकते हैं कि बीज किसी पादप में निषेचन का अंतिम उत्पाद है। तो फिर बीज बनते कैसे हैं? आपको याद होगा कि हमने बीजांड में अंतः तथा बाह्य आवरण की बात की थी। तो बीज असल में और कुछ नहीं है बल्कि बीज आवरण से आवृत मूलांकुर, प्रांकुर तथा बीजपत्र हैं, और यह बीजावरण और कुछ नहीं है बल्कि अंतः तथा बाह्य आवरण है जो कठोर हो गए हैं। तो बीज के अंदर यह भ्रूण है और यह बीजपत्र है। तो एक सामान्य द्विबीजपत्री बीज ऐसा दिखता है। तो जब आप अंगूर या आम जैसे किसी फल के बीज को देखते हैं तो आप असल में यह कठोर संरचना देख रहे हैं और भ्रूण और बीजपत्र इसके भीतर होते हैं। कुछ पादपों में बीज के विकसित होते समय भ्रूणपोष का पूरी तरह उपभोग कर लिया जाता है और ऐसे पादपों को कहते हैं गैर एल्ब्यूमिनस, और इसके उदाहरण हैं मूंगफली तथा मटर। जबकि कुछ पादपों में बीजों के बनते समय कुछ भ्रूणपोष बचा रह जाता है और ऐसे पादपों को कहते हैं एल्ब्यूमिनस पादप, और इसका उदाहरण है गेहूं तथा मक्का। कुछ अन्य पादपों में जैसे काली मिर्च में बीज बनने के बाद बीजांडकाय भी बचा रह जाता है, और आपको याद होगा कि बीजांडकाय वह भाग है जो भ्रूण कोश को पोषण प्रदान करता है। ऐसे बीजांडकाय को परिभ्रूण पोष या पेरिस्पर्म कहते हैं।
तो क्या अब आपको समझ आया कि बीज कैसे बनते हैं? तो युग्मनज से भ्रूण बनता है और यह भ्रूण बीज के अंदर होता है। चलिए अब समझते हैं कि फल कैसे बनता है। अब यदि हम कह रहे हैं कि युग्मनज से बीज बनते हैं तो हम एक तरह से ये कह रहे हैं कि बीजांड से बीज बनता है। तो जैसे बीजांड से बीज बनता है, वैसे ही अंडाशय से फल बनता है। जब बीज बन रहा होता है तो यह अंडाशय फूलना शुरू हो जाता है और यह फूल करके बहुत से पौधों में गूदेदार फलों को जन्म देता है। तो फल अंडाशय से बनते हैं और बीज या भ्रूण बीजांड से बनते हैं। अंडाशय की भित्ति कठोर होकर के फल भित्ति या फलों का छिलका बनाती है। यह फल भित्ति तीन भागों से मिलकर बनती है, अंतः फल भित्ति, मध्य फल भित्ति और बाह्य फल भित्ति। अब हमने यहाँ एक पद लिखा है वास्तविक फल और अंगूर उसका एक उदाहरण है। अब ये वास्तविक फल क्या होता है? क्या फल आभासी या फॉल्स भी हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। तो यदि फल केवल अंडाशय द्वारा बने होते हैं तो ऐसे फलों को वास्तविक फल कहा जाता है। आम, अंगूर इत्यादि वास्तविक फल हैं। जब बीज तथा फल बन रहे होते हैं तो फूल के अन्य भाग झड़ जाते हैं, लेकिन कुछ पादपों जैसे सेब, स्ट्रॉबेरी इत्यादि में यह पूरी तरह नहीं झड़ते और फलों के निर्माण में इन भागों का भी योगदान होता है। तो ऐसे फल जिनके निर्माण में अंडाशय के अलावा फूल के अन्य भागों का योगदान भी शामिल होता है, उन्हें आभासी फल कहते हैं या फॉल्स फ्रूट कहते हैं। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि बीजांड से बीजों का निर्माण होता है और अंडाशय से फलों का निर्माण होता है। साथ में हमने ये भी जाना कि फल वास्तविक भी हो सकते हैं और आभासी भी। तो अगली बार जब आप कोई फल खाएं तो यह पता लगाने का प्रयास करें कि वह फल वास्तविक है या आभासी।